हेलो फ्रेंड्स रीने रसोई में आपका स्वागत है आज हम रीने रसोई में बनाने जा रहे हैं गर्मी में अत्य अधिक पसंद की जने वाली केसर कुल्फी आए चलिए चलते हैं रीने रसोई में केसर कुल्फी बनाने खुल्फी बनाने की सामग्री एक कटोरी शक्कर एक कटोरी गरम दूद जिसमें केसर के थोड़े से रेशे डाले हैं एक कटोरी काजू, एक कटोरी बादाम, दो चम्मच पिसी हुई इलाची का पाउडर, एक कटोरी दूद का पाउडर खुल्फी बनाने के लिए हमने फुल क्रीम वाला एक लीटर दूद लिया है, इसको हम लगातार खौलाते रहेंगे, जब तक ये दूद खौल कर आधा नहीं हो जाएगा इस दूद को लगातार चलाते रहना है, जिससे भौने की पेंदी में दूद लगे नहीं अब हम मेवा काटते हैं, हमारी मेवा कटकर तयार हो गई है, और हमारा दूद खौल कर आधा हो गया है अब हम इसमें और सामग्री डालते हैं, एक कटोरी चीनी, चीनी को खौब हम अच्छे तरह से मिलाएंगे, फिर इसमें हम दूद का पौडर डालेंगे इसको भी अच्छी तरह से मिलाएंगे दूद हमारा गाड़ा हो गया है, अब इसमें केसर वाला दूद डालेंगे अब हमारा दूद खौल कर तयार हो गया, मेवा डालेंगे बादाम, काजू, इलाइची पौडर कुल्फी बनाने के लिए दूद गाड़ा हो गया है, अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे दूद ठंडा हो गया है, इसको अब हम पौल्फी वाले मोड में भरेंगे मोड में भरते समय ध्यान रखेंगे कि बाहर दूद ना जाए सब भरके इनको हम 8 गंटे के लिए प्रिजयर में रखेंगे, अब इसके उपर हम धकन लगाएंगे लगकल लगाकर 8 से 10 गंटे के लिए फ्रिजयर में रख देंगे 8 गंटे हो गए हैं, हमारी कुल्फी बनकर तयार हो गई है, देखने में भी कितनी सुन्दर है, और खाने में स्वादिष्ट हमारी कुल्फी अगर पसंद आई है तो लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिए एक नई बसे भी लेकर आं फिर्मिल तेंग, दबता के लिए, ओके बाए